आज कॉंग्रेस कारे समीति की बैठक हुई कारे तो वो कुछ करते नहीं लेकिन जो काम कर रहे हैं उनको गाली देने का काम करते हैं सोनिया जी ने कहा है कि ये सरकार और भारतिय जंदा पाठी नफरत का जहर गोल रहे हैं कॉंग्रेस समाज में जान बूज कर भेद तैयार कर रही है और ये भेद समाज को तकलिफ देता है इसलिए हम इनके ऐसे वक्तों व्योकी भर्षना करते हैं देश एक दिशा में जा रहा है कोविद से लड़ रहा है महमारी से लड़ रहा है तब जाके कॉंग्रेस वाले केवल और केवल पार्टी के स्वार्थ की बात करते हैं समाज में भेद उत्पन न करने का लगातार कोशिश करते हैं सरकार को सहयोग करने के बजाए सरकार के काम में आडंगा लाने का काम करते हैं जनता देख रही है कौन काम कर रहा है और कौन दिक्कत ला रहा है और इसलिए आज इससे ज़्यादा कहने की जुरत नहीं है मुझे विश्वास है कि देश की जनता सब समस्ती है ये नकारात्मक राजनीती है कौन्ग्रेस की जबकि उनको सकारात्मक राजनीती का परिशे देने का एक मौका था कि वो आगे आते सपोर्ट करते वालेंटियर्स बनते लोगों को खाना बाढते लोगों की सेवा में लगे रहते और सरकार को अनेक बैटों को में उनको बुलाते तब सुझाओ भी देते लेकिन ये कोबल पब्लिक स्टेटमेंट और समाज में भेत तयार करने वाले कि जान बुझकर ये विशय उठाते हैं इन विशयों का और वास्तविक्ता का कोई सम्मन नहीं जो भारत पर टिपन्या हमेशा करते हैं वो भी आइसे विशय रखते हैं वैसे विशय कॉंग्रेस रखती है कॉंग्रेस को देश के सटकार के साथ इकटा कर अच्छा काम करके लिखाने का मौका है वो करें और ऐसे वक्तवे अच्छा करें यहीं हमारी अपील है लेकिन ऐसे वक्तवे जो किया है उसके बर्चना करते हैं अच्छा करें